नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। एक बड़ी खबर घाटी से आ रही है और बताना चाहेंगे 24 घंटों में दो यानी कि encounter वहां पर हुए। कल की अगर बात करें तो जिस तरह से कल सर्च ऑपरेशन के द्वारा कुपवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में दो आतंकियों को मार गिराया हमारे सुरक्षा बल और जम्मू कश्मीर पुलिस ने, उसी की तरह अगर आज की बात करें तो encounter जो चल रहा था, बताना चाहेंगे बारामूला में, और बारामूला डिस्ट्रिक्ट से जो बड़ी खबर आ रही है कि रिलायबल सोर्सेज की वजह से जानकारी मिली थी हमारे सुरक्षा बलों और जम्मू कश्मीर पुलिस को कुछ आतंकियों के छुपे होने की सूचना मिली थी, जिसके चलते एक जॉइंट यानी कि कॉर्डन किया गया। आर्मी 29 आरआरएसएसबी के माध्यम से सर्च ऑपरेशन पार्टी वहां पर पहुंची और सर्च ऑपरेशन जारी था। उसी के चलते आतंकियों ने हमारे सेना के जवानों पर, सुरक्षा बलों पर गोलाबारी शुरू कर दी। उसी के चलते जवाबी कार्रवाई ने हमारे सेना और जम्मू कश्मीर पुलिस ने दो आतंकियों को मार गिराया है। एक बड़ी कामयाबी, क्योंकि आतंकियों को उनके असली मुकाम तक पहुंचाने में हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस, हमारे सेना के जवान पूरी तरह से सक्षम है। और अब बार बार ये कहेंगे, पुलिस के आला अधिकारी भी कह रहे हैं, और क्योंकि आतंकियों को अब नस्तो नाबूद करने की अब ठान ली है, क्योंकि बताएंगे आप पूरी तरह से क्या बात है। यानी बात करेंगे कि 24 घंटे के अंदर ये दूसरा encounter है। कल की बात करें तो कुपवाड़ा और आज की बात करें बारामूला के करेरी इलाके में। बताएंगे आपको जो सोर्सेज के आधार पर जो हम तक खबर मिली है कि दो टेररिस्ट को, जो आतंकियों को मार गिराया है, और जिनमें बताना चाहेंगे जिन आतंकियों जो लश्कर तोयबा के यानी के साथ ये संबंधित थे और जिनकी जो, जो, जो जान पहचान हुई है वो पहचान हुई शाकिर माजिद नाजर और साथ ही साथ हनन अहमद सैफराम शोपियां डिस्ट्रिक्ट। और इन दोनों ने जो लश्कर तोयबा का जो आतंकी संगठन है ज्वाइन किया था मार्च 2023 में, यानी नए नए ये भर्ती हुए थे इनको, इन कायरों की जमात में। और इन कायरों की जमात से जो एडीजीपी का कहना है पूरी तरह से, और उसी के चलते जब इन्हें ये सूचना मिली कि आतंकियों के छुपे होने की खबर थी, उसी के चलते एरिया को कॉर्डन ऑफ कर कर सर्च ऑपरेशन जारी था। और उसी के चलते जब ऑपरेशन था तो ये बताना चाहेंगे ये ऑपरेशन जो कि वनीगाम विलेज में ये जो ऑपरेशन चल रहा था, उसी के चलते आतंकियों ने हमारे सुरक्षा बल और जम्मू कश्मीर पुलिस जो साथ में था, एक यानी कि जॉइंट ऑपरेशन चल रहा था, उसी के चलान इन आतंकियों की जो कायर हरकत आप तो जानते ही ना, इन्होंने उन पर यानी कि ये कहेंगे कि कार्रवाई शुरू कर दी, यानी कि गोलियां शुरू कर दी। उसी के चलते जवाबी कार्रवाई में हमारी सेना ने इन्हें मुंह तोड़ जवाब दिया और दो आतंकियों को मार गिराया है। ये एडीजीपी का जो हमारे पास जो इस समय जो अपडेट आया और उसी के चलते उन्होंने कहा कि उन्हें एक सूचना, रिलायबल जो इंफॉर्मेशन मिली थी आतंकियों के छुपे होने की, और वो बड़ी किसी आतंकी घटना को अंजाम देने वाले थे। और जब उसी के चलते उस एरिया में सर्च ऑपरेशन चलाया गया आर्मी और एसएसबी के माध्यम से, और उसी के चलते जब ऑपरेशन शुरू किया कॉर्डन ऑफ करके उस एरिया को, तो उन्होंने हमारे सेना पर गोलियां चलानी शुरू कर दी और उसी के चलते जवाबी कार्रवाई ने हमारी सेना हमारी सेना ने मुंह तोड़ जवाब दिया, और जिसके चलते दो आतंकी जो नए नए भर्ती हुए थे संगठन में, यानी कि लश्कर तोयबा का जो आतंकी संगठन है, जो कायरों का जमात है, पागलों की जमात है, ये जरूर कहेंगे, उनमें नए नए भर्ती हुए थे पर ऊपर पहुंच चुके हैं अब, क्योंकि उनका असली मकसद यही था कि बेगुनाहों का खून बहाना, मजलूमों पर अत्याचार करना, हमारे सुरक्षा बल, हमारे जवान, हमारे पुलिस पर हमला करना। फिलहाल उन्हें उन्हें पाए तकमील तक पहुंचा दिया, उनकी उनके असली मुकाम तक पहुंचा दिया, जिसके फिर से बताना चाहेंगे लश्कर तोयबा के, और जिनकी पहचान हुई शाकिन माजिद नाजर और हनन अहमद से फ्रॉम शोपियां डिस्ट्रिक्ट के रहने वाले थे। उन्हीं हमारे जो यानी कि दोनों जो टेरर टेररिस्ट थे, इन्होंने मार्च 2023 में तेईस में लश्कर तोयबा जो आतंकी संगठन था उसे ज्वाइन किया था। फिलहाल ये कहेंगे बड़ी खबर और बड़ी कामयाबी। इसी तरह से जो भी देश विरोधी होगा, देश के खिलाफ होगा, देश के लोगों के खिलाफ होगा, हमारी सेना के खिलाफ होगा, हमारी जम्मू कश्मीर पुलिस के खिलाफ होगा, उन्हें इसी तरह से जवाब मिलेगा, यानी इसी तरह से करारा जवाब, मुंह तोड़ जवाब। और उनके लिए भी जो आतंकियों के समर्थक हैं, उन लोगों के लिए जो आतंकियों को शेल्टर देते हैं, उनका भी यही अंजाम होगा, क्योंकि कहते हैं जो गुनाह करने वाला, जो उसका साथ देने वाला, वो उतना ही मुलविस होगा। बार बार हम अपनी जनता को, कश्मीर की जनता को ये भी कहेंगे कि भोली भाली जनता है, ये लोग आप लोगों के भी सगे नहीं है, किसी के सगे नहीं। ऐसे आतंकियों का किसी का कोई भी दीन धर्म नहीं होता। कई हमारे जो बात करेंगे लोग कहते हैं कि टारगेट किलिंग, हम ये भी कहते हैं टारगेट किलिंग में सिर्फ हिंदू नहीं बल्कि मुस्लिम भी, सिख भी, ईसाई भी, उनको भी इन आतंकियों ने अपनी कायर हरकत का निशाना बनाया है। और बार बार ये उन्हीं पर हमला करते जो इन्हें इनके खिलाफत करते या इस अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाते या हमारी सेना, क्योंकि इन्हें पता है सेना हमेशा सामने से आकर इनका मुकाबला करेगी, तो इसीलिए ये आतंकी छुप छुप कर कभी जंगलों में, कभी नदी नालों में छुप कर ये वार करते हैं। फिलहाल ये बड़ी खबर जो बारामूला के करेरी इलाके से आ रही थी कि सेना की बड़ी कामयाबी, आज फिर से 24 घंटे के अंदर दो एनकाउंटर्स में आ, कल की अगर बात करें कुपवाड़ा में दो आतंकियों को मार गिराया था और आज फिर से दो आतंकियों को ढेर कर दिया हमारी सेना ने। गए well done Indian Army, well done Jammu Kashmir Police. आपका क्या कहना है इस वीडियो को देखकर? अपने कमेंट, अपने सुझाव हमें जरूर दीजिए और कमेंट बॉक्स में इंडियन आर्मी जिंदाबाद, जम्मू कश्मीर पुलिस जिंदाबाद जरूर लिखिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।